Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस lecture में हम पढ़ेंगे the difference between dicot and monocot embryos. सबसे पहली चीज, एम्ब्रियो क्या थे? एम्ब्रियो जो थे वो जाइगोट के बाद वाली स्टेज में आते हैं, यानी कि मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूज होने के बाद आते हैं। मैं पहले ही बता दूं, ये सारे के सारे जितने भी डिफरेंसेस मैं पढ़ा रहा हूं, इनका यूज़ क्या है, ये किस तरह से आपको यूज़ करने हैं। पहली चीज़, आपको इनके सबके बेसिक्स बहुत अच्छे से समझ लेना है। सेकंड चीज़, या तो डायरेक्ट आपका जो बोर्ड एग्जाम है उसमें ये पूछा जाएगा, या फिर पी एम टी या एम्स में किस तरीके से पूछा जाएगा। ये which of the following statement are correct, match the following, या फिर कितने स्टेटमेंट, जैसे कि ये वो चार पांच स्टेटमेंट लिख देते हैं और उसमें से पूछते हैं कि कितने two are correct, three are correct, तो वहाँ पे ये चीज़ें काम आएंगी। प्लस जब भी आप डिफरेंशिएशन पढ़ते हो ना, तो डिफरेंशिएशन पढ़ने के बाद आपको समझ आता है कि हाँ, मेरे कॉन्सेप्ट्स एक्चुअल में क्लियर हो रहे हैं जैसे होने चाहिए थे। तो ये चीज़ समझ आई आपको। तो यहाँ पे dicot और मोनोकॉट एम्ब्रियो के बीच में हम डिफरेंस पढ़ते हैं। स्टार्ट करते हैं dicot एम्ब्रियो से। Basal cell form six से टेन सेल्ड सस्पेंसर, ठीक है ना। जो बेसल सेल होता है, आपको याद होगा मैंने जैसे कि डायग्राम में बताया था, एक नीचे का सेल होता है सबसे लास्ट, और उसके बाद सस्पेंसर सेल्स बनते हैं इस टाइप से, और जो एम्ब्रियो रहता है ये उसको सपोर्ट करने का काम करते हैं, और आसान भाषा में बोलूँ तो ये फूड तक भेजने का काम करते हैं। तो ये सस्पेंसर सेल छह से दस बनाता है। यहाँ पे मोनोकॉट एम्ब्रियो में जो बेसल सेल है produce a single celled suspensor, यहाँ पे सिंगल सेल सस्पेंसर प्रोड्यूस करता है। Next if we talk about dicot embryo, the terminal cell produce embryo except for the radicle. जो टर्मिनल सेल है, यानी कि ये वही बताने की कोशिश कर रहा है जो सेल का एक अरेंजमेंट रहता था ना, तो उसका जो टर्मिनल सेल है वो प्रोड्यूस करेगा एम्ब्रियो को except for the radicle. Radicle के अलावा जो, अब जैसे मैंने बताया था ना कि यहाँ पे अगर एम्ब्रियो है तो उसके नीचे का सेल ये है, तो ये जो है एम्ब्रियो प्रोड्यूस करेगा। यहाँ पे मोनोकॉट की अगर मैं बात करूं, it forms the whole of the embryo. ये मोनोकॉट जो एम्ब्रियो है ये पूरा एम्ब्रियो बनाने का काम करता है। इसकी अगर मैं बात करूं तो not so much important, बहुत ज़्यादा ऐसा टफ चीज़ें नहीं है, बहुत ज़्यादा रटने वाली चीज़ें नहीं है। The first division of the terminal cell is generally longitudinal, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। अभी तक अगर मैं आपको बताऊं तो ये उतना खास कोई डिफरेंस बिटवीन नहीं था, लेकिन इसमें ये लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होता है। सवाल उठता है क्यों, ये बेसिक क्वेश्चन है, असर्शन रीजन में यूज हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल देखो ध्यान से, लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होने का कारण सबसे पहला ये है कि आप देखो कि आपका एम्ब्रियो सेक का डायग्राम कैसा था, ऐसा था ना। अब अगर इसमें जो यहाँ पे एक बेसल सेल हो गया, ठीक है ना, और उसके ऊपर ये एक सेल ले लिया मैंने और उसके ऊपर एम्ब्रियो बना दूंगा मैं।
लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होगा ऐसा, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होने का कारण ये है ताकि वो लेंथ बढ़ाएगा और लेंथ बढ़ा के वो पहुंचेगा जो उसका मेन फूड है, जो स्टोर फूड है एंडोस्पर्म, उस तक पहुंचेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होना इसमें ज़रूरी होता है। प्लस एक और चीज़, एक और चीज़ यहाँ पे समझाऊंगा, इसमें जो जनरली डिवीजन्स होते हैं वो सिर्फ लॉन्गिट्यूडनल नहीं होते हैं, दोनों तरह के होते हैं, क्योंकि हम dicot एम्ब्रियो की बात कर रहे हैं। तो देखो कुछ इस टाइप का इसके नीचे बेसल सेल होंगे। अब यहां पे जो डिवीजन हो रहे हैं वो इस टाइप के ये बोले गए हैं। एक्चुअली में जब ये इस टाइप का होगा तभी तो ये साइज बढ़ाएगा और तभी तो ये अपना पूरा जो एक ग्लोब्यूलर स्ट्रक्चर है, क्योंकि हम क्या बोलते हैं इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ग्लोब्यूलर। तो अगर इसको ग्लोब्यूलर स्ट्रक्चर अटेन करना है तो उसके लिए इसको पहले तो लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल मतलब इस तरह से वास्ट होना है, फैलना है, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा फूड को अटेन कर पाए। जबकि यहाँ पे बोलूँ तो मैं डिवीजन जनरली मोनोकॉट एम्ब्रियो में ट्रांसवर्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, it has two cotyledon, obvious सी बात है dicot है तो दो कॉटिलेडन होंगे। जब अगर मैं बताऊं तो वैसे तो ये लॉजिकल था, इसको तो हम हटा देते हैं, लॉन्गिट्यूडनल इसमें डिवीजन मैंने बताए, ऐसा आपका एम्ब्रियो रहेगा उसमें इस टाइप के लंबे लंबे डिवीजन होंगे ताकि ये एरिया ज़्यादा घेरे, इस वजह से यहाँ पे दो कॉटिलेडन हैं। एक्चुअली में जब आप डायग्राम पढ़ते हो, डायग्राम जब आप देखोगे तो वहाँ पे आपको क्लियरली लिखा हुआ है, यहाँ पे एक कॉटिलेडन है, ये आपको सिंगल कॉटिलेडन स्कूटलम के नाम से। तो इसीलिए जब डायग्राम बेस्ड आप क्वेश्चन करोगे तो आपको ये सब चीज़ें ऑलरेडी आती होंगी, ठीक है ना। प्लस जो लेबलिंग है वो पूरी अच्छे से आनी चाहिए। आपका जो लेबलिंग है इस टाइप का dicot सीड है, उसके बाद दो इस टाइप के उसमें dicot निकले हुए हैं। यहाँ पे स्पेशल अलग से जगह नहीं है, वरना यहाँ पे मैं बना के दिखाता आपको। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, प्लूम्यूल जो है टर्मिनल है and lies in between the two elongated cotyledons. जो एलोंगेटेड कॉटिलेडन थे, जैसे कि अगर मैं बात करूं फॉर एग्जांपल ये मैं सीड ले रहा हूं और एक कॉटिलेडन मैंने ये निकाला, दूसरा कॉटिलेडन मैंने इस तरह से निकाल दिया, तो इनके बीच का जो एरिया है, for example if we talk about this area, इसको हमने प्लूम्यूल बोला था, है ना। तो वो कॉटिलेडन के बीच में ही तो लाई कर रहा है। प्लूम्यूल is terminal, terminal है and lie in between the two elongated cotyledons. यहाँ की मैं बात करूं, plumule appear lateral due to excessive growth of the single cotyledon. Scutellum जो था, स्कूटलम याद है, तो स्कूटलम जो था उसने पूरा एरिया घेर लिया, उसकी वजह से जो प्लूम्यूल है वो हल्का सा अपने लोकेशन से शिफ्ट हो गया है। तो अगेन डायग्राम बेस्ड है, अगर आप डायग्राम अच्छे से फोकस करते हो, पूरा बना बना के प्रैक्टिस करते हो दो तीन बार, तो ये सारे डिफरेंशिएट बिटवीन आपको खुद ही याद हो जाएंगे। जहां डायग्राम बना रहे हो उसी लोकेशन पे साइड साइड एक दूसरे के डिफरेंस भी वहीं डायग्राम में लेबल करते हुए चलो। ये बेस्ट तरीका है पढ़ने का। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें। Thank you.